एक दिन का प्लेंटी देखिए आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, सोलह सौ अड़तालीस रुपया। आप सोचिए, अगर एक महीना कोई बंदा पेमेंट नहीं कर पाता है तो अगर डेली 1600 अगर कोई भी कंपनी प्लेंटी लगाता है तो एक महीने के अंदर ये जो अमाउंट है पैंतालीस हजार से भी पार कर जाएगा, यानी कि पचास हजार रुपया प्लेंटी। जी हाँ फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही चीज बताने वाला हूं कि Mobikwik जीप या तो फिर Mobikwik पे लेटर से अगर आप लोन लिए और उसका पैसा नहीं चुका पाएंगे तो क्या हो सकता है। तो देखिए, पूरा आपको मैं आपको डिटेल्स में शेयर करूंगा कि ये कंपनी क्या NBFC से रजिस्टर है, क्या इस कंपनी जो है इसको ऑथराइज है कि ये लोगों के खिलाफ लीगल एक्शन ले लेता है, या तो फिर ऐसे कंडीशन में लोगों को क्या अधिकार है, क्या उनको ये अधिकार है कि लोन का रिपेमेंट नहीं करने पर भी उनको कुछ ना हो। तो बिल्कुल मैं सटीक जानकारी आप लोगों को देने वाला हूं, एकदम जो RBI ने जो गाइडलाइन जारी किया उसी गाइडलाइन के ऊपर मैं पूरा बात करूंगा। और यकीन मानिए कि अगर आप लास्ट तक वीडियो को देख लेंगे तो कोई भी लोन कंपनी, खाली ये जीप पे लेटर की जो मैं बात कर रहा हूं इसका नहीं, कोई भी लोन ऐप्स आपको परेशान नहीं कर सकता है, भूल कर भी आपको कॉल नहीं करेगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त मुरारी गोस्वामी। और अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बेल नोटिफिकेशन को बेल आउट करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इंफॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवाता हूँ। तो फ्रेंड, हमारे पास जो हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उनका हमारे पास जो है कॉन्टेक्ट होता है, वो हमें शेयर करते हैं कि सर मैंने Mobikwik जीप से जो है ट्वेंटी थाउजेंड का लोन लिया था। अब क्या हुआ कि मेरा एक्सीडेंट हो चुका है, मैं चल फिर नहीं पा रहा हूं, मैं हॉस्पिटल में लगभग चार महीने से एडमिट हूं और कंपनी बार बार मुझे कॉल कर रहा है और पैसा रिकवरी करने के लिए, मुझे पेमेंट करने के लिए बोल रहा है, लेकिन मेरे पास अभी हॉस्पिटल का बिल भरने का पैसा नहीं है, तो मैं पैसा कहाँ से दूंगा। और अगर मैं पैसा नहीं दे पाता हूं तो वो लोग क्या करते हैं, डेली जो है यहाँ पे सोलह सौ अड़तालीस रुपया का प्लेंटी लगा रहा है। तो क्या सर मुझे ये सारा प्लेंटी भरना पड़ेगा? और अगर मैं नहीं भरता हूं तो वो लोग हमें धमकी भी दे रहे हैं कि आपके खिलाफ लीगल एक्शन होगा, आपको जो है जेल जाना पड़ेगा। क्या मुझे जेल भी जाना पड़ेगा? मेरे घर पे एजेंट भी आएगा या तो पुलिस भी आएगा? तो ये सभी जो चीज है ना, तो उनको मैंने समझाया, वो समझ गए, उनका जो डर था वो मैंने निकाल दिया। अब बारी है आपका। देखिए, मैंने यहाँ पे जो भी डिटेल्स आपको शेयर कर रहा हूँ ना, विथ प्रूफ कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि कोई मैं फेक वीडियो बनाता हूँ, कोई भी डिटेल्स मैं फेक देता हूँ। अगर आपको यहाँ पे प्रॉब्लम है तो सिर्फ इसी चैनल पे आपका सोल्यूशन भी मिलेगा, ठीक है। तो मैंने उनको बोला, भाई साहब आप जो भी डिटेल्स आप मुझे बता रहे हो उस डिटेल्स को आप क्या कीजिए, मुझे शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे, ताकि मैं लोगों को भी बता पाऊँ। तो उन्होंने, भाई साहब ने मुझे यहाँ पे शेयर किया, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे डेली का प्लेंटी यहाँ पे देखिए चौदह सौ रुपया लगाया है, इक्कीस तारीख को दो सौ लगाया है, दो सौ लगाया है। और अभी जो आज का जो दिखाया मैंने वो कितना दिखाया आपको, यहाँ पे देखिए सोलह सौ अड़तालीस दिखाया, ठीक है। अब यहाँ पे टोटल लोन अमाउंट कितना है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए यहाँ चलते हैं।
और यहाँ पे देखिए ये टोटल लोन अमाउंट है, कितना का लोन अमाउंट लिया था बीस हजार, और यहाँ पे पे करने के लिए बोल रहा है तीस हजार तीन सौ चौरासी रुपया, यानी कि तीस दिन में दस हजार इनका प्लेंटी वगैरह जोड़ लिया है। अब तीस दिन जब पार हो चुका है उसके बाद कितना प्लेंटी लगा रहा है, सोलह सौ। तो अगर कोई तीस दिन पेमेंट नहीं करता है तो सोलह सौ को अगर मैं यहाँ पे आप लोगों को लेके चलता हूँ कैलकुलेटर में, पूरा मैं आप लोगों को डिटेल समझा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे ले जाता हूँ आपको कैलकुलेटर में। अब इसको अगर मैं ओपन करता हूँ और सोलह सौ अड़चालीस इंटू तीस करता हूँ, देखिए उनपचास हजार, और यहाँ पे इनका लोन अमाउंट अभी तीस हजार हो चुका है, उनासी हजार। अब बीस हजार का लोन कोई भी बंदा उनासी हजार कैसे भर सकता है? क्या ये RBI कहता है कि इतना ज्यादा पेनल्टी लगा सकते हैं? बिल्कुल नहीं। आपको जितना पेनल्टी लगाना है, अगर आप सच में प्रॉब्लम में है ना तो इनका कॉल ही रिसीव करने बंद कीजिए सबसे पहला, क्योंकि अगर आप ऐप्स खोलेंगे और जो है इनसे बात करेंगे तो वो प्रत्येक दिन आपको कुछ ना कुछ नया अपडेट देगा, हरासमेंट करेगा, परेशान करेगा, तो इनको इग्नोर करना ही ठीक है। अभी देखिए अब यहाँ पे क्या उपाय है, उपाय तो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा जो क्या उपाय है। यहाँ पे सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि RBI क्या कहता है। NBFC रजिस्टर्ड कंपनी है भैया। Mobikwik की डाउनलोड की बात किया जाए तो हमको लगता है, चलिए प्ले स्टोर पर चेक ही कर लेते हैं, अभी तो डेली अपडेट होता है तो मुझे ध्यान भी नहीं है, तो मैं यहाँ पे देखता हूँ, सर्च कर रहा हूँ Mobikwik ना, Mobikwik, Mobikwik अगर सर्च करता हूँ तो देखिए यहाँ पे 50 मिलियन डाउनलोड है। अब 50 मिलियन डाउनलोड है तो उसमें से रखिए कि पाँच, पाँच से दस मिलियन लोग तो इसको पे लेटर यूज कर रहे हैं, जो कि जीप इनका है, साठ हजार का लिमिट मिलता है। ये लिमिट भी देते हैं, पैसा बैंक में ट्रांसफर नहीं होता है, आप यूज कर सकते हैं शॉपिंग वगैरह में, बिल रिचार्ज, मोबाइल रिचार्ज, ये सारा चीज में यूज करने के बाद ये कहते हैं कि आपको हमें इंटरेस्ट फ्री देते हैं, यानी कि इंटरेस्ट नहीं लेते हैं। लेकिन आपको मैं रियलिटी दिखा दिया जो कितना ज्यादा चार्ज लेता है, किस प्रकार का पेनल्टी लगाता है, मतलब जो है वो तो है ही। चलिए ये सब बात छोड़ते हैं, अगर आप ले लिए तो आपका जो होना है वो हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए कि RBI क्या कहता है, RBI का नियम क्या है। तो RBI कहता है कोई भी पे लेटर या NBFC रजिस्टर कंपनी हो, वो उस कंपनी से आपने लोन लिया है तो आपको जो है ना इतना ज्यादा पेनल्टी नहीं लगा सकता, और अगर लगा भी रहा है तो कंपनी उस अमाउंट के ऊपर आपके खिलाफ लीगल केस नहीं कर सकता है। अब क्यों नहीं कर सकता? देखिए कंपनी अपना जो डाटा है उसको NBFC को जब या RBI को जब देता है ना तो कुछ अलग देता है और लोगों का ऐप्स पे कुछ अलग अपडेट करता है। अब इससे क्या होता है, जैसे कि आप, आपको क्या लग रहा है कि ये जो, जो मेरे भाई साहब जो भी सब्सक्राइबर है इसके ऊपर लीगल केस होगा? नहीं होगा। अब क्यों नहीं होगा? क्योंकि बीस हजार का अमाउंट उनासी हजार का डिमांड वो लीगली नहीं कर सकता है। हाँ, यहाँ पे कुछ हो सकता है, जैसे कि मान लिया जाए कि सर मेरा जो यहाँ पे पेमेंट है वो कस्टमर पे नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे RBI ये भी कहता है कि अगर आपका आर्थिक स्थिति खराब है, आप then नहीं है, आपका एक्सीडेंट हो चुका है, आप मतलब असमर्थ हैं पैसा चुकाने में, तो आपको यहाँ पे लोन कंपनी को टाइम देना पड़ेगा, टाइम देना ही पड़ेगा। और अगर कोई लोन ऐप्स ऐसा नहीं करता है, पेनल्टी लगाता है, कस्टमर को परेशान करता है, उसके खिलाफ आप लीगल एक्शन ले सकते हैं। अब यहाँ पे समस्या क्या होता है जानते हैं, ज्यादातर लोगों को ये लीगल के बारे में पता ही नहीं होता है, क्योंकि जितने भी लोग लोन लेते हैं ना, उसको लोन के बारे में कुछ पता नहीं होता है। लोन लिया, उसके बाद जब प्रॉब्लम होता है तब गूगल पर सर्च करते हैं, यूट्यूब पर वीडियो देखते हैं, तब जाके पता चलता है कि अच्छा इस तरह का बात है, तो टाइम तो देना पड़ेगा। अब रहा कि इससे बचा कैसे जाए, तो बचने का एक सिंपल एंड आसान तरीका आप लोगों को बता रहा हूं। और लोन रिकवरी वाले आए, एजेंट आए, कॉल आए, कोई भी आए, यही चीज को आपको दोहरा देना है। उनको जो रियलिटी है वही चीज उनको दिखाना है। आपको पूरा डॉक्यूमेंट्स अपने पास रखना है। जैसे कि अगर आपका एक्सीडेंट हुआ है, आप असमर्थ हैं, तो पूरा हॉस्पिटल का बिल रखिए, दवाई का बिल रखिए, पूरा चीज रखिए। कभी भी ये जो केस है वो आपके खिलाफ नहीं कर सकता है, क्योंकि आप खुद स्वस्थ नहीं हो, तो इसलिए RBI भी छूट देता है, लोन ऐप्स को भी देना पड़ेगा। अब रहा जो पेनल्टी आपने लगाया है, क्या उतना पेमेंट करना पड़ेगा? उतना नहीं पेमेंट करना पड़ेगा, निश्चिंत रहिए। खुद ये जो लोन ऐप्स हैं वो आपसे बात करेंगे, उनको आपको बोला जाएगा कि सर पूरा लोन आपका माफ, आप क्या करें, जो मेरा प्रिंसिपल अमाउंट लिया है ट्वेंटी थाउजेंड, वही पैसा आप मुझे चुका दीजिए, मुझे एक भी रुपया ज्यादा पैसा नहीं चाहिए। लेकिन इसके लिए आपको धैर्य रखना पड़ेगा, डरना नहीं पड़ेगा। जब भी आप लोगों को कॉल कर देता है एजेंट या आपको लीगल एक्शन लेने का धमकी दे देता है तो आप लोग डर जाते हैं, बिल्कुल डरना नहीं है। आप लोन लिए भाई साहब, ऐसा नहीं है कि आपने कोई क्राइम किया है। अगर केस भी बनेगा तो सिविल का बनेगा, तो उसमें जो अधिकार जो कस्टमर का है वो तो आपको मिलेगा, जो RBI ने सुनिश्चित कर रखा है, जो लोन ऐप्स का अधिकार है वो भी मिलेगा। लेकिन अगर आप प्रॉब्लम में हैं तब ये सारा सुविधा आपको मिलने वाला है। और कई ऐसे भी लोग हैं जो जानबूझकर पेमेंट नहीं करते हैं, उनके लिए मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ, मैं उनको यही चीज बोल रहा हूँ कि पैसा अगर किसी भी कंपनी से लिए तो पेमेंट कर दीजिए, अगर नहीं करते हैं तो सिबिल तो खराब होता ही है और साथ साथ में आपको परेशानी भी हो सकता है। और अनेक प्रकार का कंपनी के पास जो लीगल एक्शन लेने का ऑथराइज भी है, क्योंकि इतने बड़े कंपनी कुछ भी कर सकते हैं, तो कर तो सकते हैं, लेकिन वो भी लीगली नहीं, अनलीगली नहीं कर सकते, लीगली कर सकते हैं ना। और लीगल में जितना आपका अधिकार है उतना उसका भी अधिकार है, जितना जो बात आप कहना चाहेंगे वो बात वो भी कहेगा। तो यही चीज मैं आप लोगों को शेयर किया, बिल्कुल डरना नहीं है, आराम से रहिए। अगर आपको सच में प्रॉब्लम है तो लास्ट में सेटलमेंट होगा, सेटलमेंट होने के टाइम आपका लोन अमाउंट जो है जो आपने लिया वही देना होगा, कोई पेनल्टी नहीं, कुछ नहीं, एकदम आराम से लोन आपका माफ हो जाएगा। तो यही था इन्फॉर्मेशन। और वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिएगा। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।